हेलो my YouTube family, आज हम बना रहे हैं आलू दो PYAZA. इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और ये खाने में बहुत ही मज़े के लगते हैं। इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करें। इसे बनाने के लिए एक पैन में ऐड करेंगे एक चम्मच रिफाइन ऑयल, साथ ही एक बड़ा कटा हुआ रफली चॉप प्याज। एक मिनट तक प्याज को सौटे कर लेंगे। इसमें ऐड करेंगे दो रफली चॉप किया हुआ टमाटर। इसे भी एक मिनट तक सौटे कर लेंगे। साथ ही ऐड करेंगे पंद्रह काजू और इसे भी दो मिनट तक सौटे कर लेंगे। इसके बाद मिक्सर को ठंडा करके इसे मिक्सी में ऐड करें और इसमें ऐड करें थोड़ी सी पानी और इसका एक फ़ाइन प्यूरी बनाएँ। देख सकते हैं यहाँ फ़ाइन प्यूरी हमने रेडी कर लिया है। यहाँ आलू को हम अच्छे से छील लेंगे, इसके स्किन को बाहर कर लेंगे और इस तरह से हमें रफली आलू को चॉप कर लेना है मोटे मोटे स्लाइस में। और इसे अच्छे से क्लीन करने के बाद इसमें ऐड करें ऑरेंज फूड कलर, नमक और इसे मिक्स कर लें। मिक्स करने के बाद इसे पाँच मिनट रेस्ट पे रखें। इसके बाद इसे हम डीप फ्राई करेंगे। यहाँ तेल गरम हो चुका है, इसमें आलू ऐड करें और इसे पाँच मिनट तक डीप फ्राई कर लें। आलू डीप फ्राई हो चुका है, इसे तेल से कर लें सेपरेट। पैन में ऐड करें कटी हुई शिमला मिर्च। आपके पास जो भी कलर की शिमला मिर्च अवेलेबल हो उसे यूज़ करें। एक मिनट तक सौटे कर लें शिमला मिर्च को। इसके बाद इसमें ऐड करें क्यूब कटा हुआ प्याज और एक चुटकी नमक। प्याज डालने के बाद ज़्यादा हमें इसे नहीं पकाना है, वरना प्याज गल जाएगा। प्याज को हमें क्रंची रखना है। यहाँ पैन में यूज़ कर रहे हैं दो चम्मच रिफाइन ऑयल, खड़ा गरम मसाला, हाफ चम्मच अदरक लहसुन पेस्ट और इसे एक मिनट सौटे कर लेंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, जीरा पाउडर, हाफ हाफ चम्मच इसमें यूज़ करेंगे और, और मसाले को हाफ मिनट तक भून लें। इसके बाद इसमें ऐड करें थोड़ी सी पानी और मसाले को फिर से हम एक से दो मिनट भूनेंगे। ये प्रोसेस हमें दो से तीन बार करना है। पानी ऐड कर मसाले को भून लेना है। मसाले अच्छे से भून जाएं तो इसमें ऐड करेंगे हम हाफ चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें ऐड कर सकते हैं। साथ ही इसमें ऐड करेंगे टमाटर और प्याज की प्यूरी जो हमने बनाकर रेडी करके रखी थी उसे ऐड करेंगे और इसे दो मिनट तक भून लेंगे।
यहाँ देख सकते हैं, मसाला हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें ऐड करेंगे फ्राई किया हुआ पोटैटो, आलू। इसके बाद इसमें ऐड करेंगे हमने जो प्याज और शिमला मिर्च फ्राई करके रखा था उसे। साथ ही ऐड करेंगे हरी मिर्च चार पाँच, एक चुटकी काली मिर्च, एक चुटकी गरम मसाला पाउडर, धनिया पत्ता और कसूरी मेथी। हमने ड्राई रोस्ट करके इसे हाथों से रब करके ऐड कर रहे हैं इसमें। साथ ही ऐड करें एक चम्मच क्रीम और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। इसमें ऐड करें थोड़ी सी पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर ढककर इसे पाँच मिनट तक हम कुक कर लेंगे स्लो फ्लेम पे। पाँच मिनट के बाद देखें ये परफेक्ट डन हो चुका है। आलू दो PYAZA ये खाने में बहुत ही ज़्यादा लजीज है। इसे आप ज़रूर बनाकर ट्राई करें। इससे ज़्यादा टेस्टी आलू की सब्ज़ी कुछ नहीं हो सकती। आप इसे ज़रूर बनाकर अपने घर में ट्राई करें और हमें कमेंट करें आपको कैसा लगा। यकीन माने मेरा, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। इसे आप पराठे और पूरी के साथ खा के देखें। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe. Thank you for watching.